स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। RPF यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से 4600 से ज़्यादा पोस्ट पे वैकेंसीज निकाली गई एसआई और कांस्टेबल की। एंड वैकेंसी आते ही सभी जगहों पे वैकेंसी वायरल हो गई। हमने भी वीडियो बनाया एंड आप सबने देखा भी होगा। उसके बाद से कई सारे उस पर कमेंट्स भी आए एंड कुछ और भी आ, उसमें अफवाहें आई कि ये वैकेंसी फ़ेक है, ये वैकेंसी अभी फर्जी है, ऐसा कुछ आया नहीं है अभी। तो उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, क्या सच में ये वैकेंसी फ़ेक है, फर्जी नोटिस है, या ये वैकेंसी सही है, क्या है, पूरी बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा एंड चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। जो भी अपडेट आएगी जॉब की, अप्रेंटिसशिप की, स्पेशली ITI से रिलेटेड या दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए, सब आपको यहाँ पे मिलती रहेगी पढ़ाई के साथ साथ। तो आइए पहले नोटिस देख लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे क्यों ये नोटिस को लोग फर्जी कह रहे हैं या क्यों ऐसी अफवाह उड़ रही है ये नोटिस फर्जी है, और क्या सच में नोटिस फर्जी है। अगर फर्जी है तो असली नोटिस या जो रियल नोटिस है वो कब आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये है आपका नोटिस जो कि पब्लिश हुआ, पब्लिश मीन्स जो कि वायरल हुआ है government of India ministry of railways का। ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जो पब्लिश होता है उसके एक हफ्ते पहले ऐसा नोटिस आपने एलपी का भी देखा, टेक्नीशियन का भी देखा, इससे पहले आईबी का भी आया था। तो ऐसा एक शॉर्ट नोटिस आता है जो कि एडवांस डेट में होता है। यहाँ जो डेट पड़ी होती है ये डेट एक्चुअल में होती कब ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश होगा, जब आप इसका ई कॉपी निकाल पाएंगे, पीडीएफ इसका वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे, employment news dot G O V dot in जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ट्रस्टेड वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये डेट यहाँ पे है 2-3, इसकी वजह से कुछ कैंडिडेट सोच रहे थे कि ये Fake Notice है, तो बिल्कुल ये फेक नहीं है। साथ में हम लोग जो PIB Fact Check है उसकी ऑफिशियल जो ट्विटर हैंडल है उसका वहाँ पे भी जाके चेक करेंगे, क्योंकि वहीं के नोटिस के बाद जो है ये अफवाह उड़नी स्टार्ट हुई कि ये नोटिस जो है फेक है। यहाँ आप देख सकते हैं प्रॉपर जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में कोई भी नोटिस आता है उसका एक सीरियल नंबर भी होता है, ये भी यहाँ पे है एंड यहाँ भी आपको सीरियल नंबर एक दिख जाएगा। एंड नोटिस में कुछ कैंडिडेट्स को लगा 1/2024 या 2/2024 तो आरआरबी का है, तो ये RPF है, तो 1/2024 या 2024, 2/2024 में कोई मिस्टेक नहीं है। मतलब एग्जाम आरआरबी कराएगी, लेकिन चूंकि नोटिफिकेशन RPF का है तो ये सीरियल नंबर वही चल जाएगा। आरआरबी 1/2024 आपका एलपी का था, आरआरबी 2/2024 आपका टेक्नीशियन का होगा, RPF हो गया आपका कांस्टेबल एंड एसआई का, ठीक है। उसके बाद रिजर्वेशन की बात की गई थी 15% वीमेन कैंडिडेट्स के लिए, वो भी इसमें लिखी गई है। पूरे नोटिफिकेशन में हमने चेक किया, कहीं पे भी इसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं है। एंड इसी तरीके से आपका एएलपी और टेक्नीशियन का भी शॉर्ट नोटिस आया था। अब आइए वो पॉइंट देखते हैं जहां से लोग कह रहे हैं कि ये फेक है, क्यों कह रहे हैं, आइए उस पर चलते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये क्या है, PIB Fact Check, ठीक है। ये कोई भी चीज़ आप यहाँ पे ट्रस्ट कर सकते हैं। PIB जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे आप यहाँ देख भी सकते हैं। इनका जो सोशल मीडिया हैंडल है क्या है, मेल आईडी आप देखिए social media at the rate P I B dot G O V dot in, ठीक है। तो आप सबको पता है, इस पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। इस पर अगर आप फॉलोअर्स देखें तो टोटल कितने हैं यहाँ पे, fact check dot P O V P I B dot G O V dot in. Be must uh, be bust fake news and misinformation related to the government of India. ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इसको इन्हें भेजा गया तो इन्होंने बोला कि अब fake notice issued in, uh, name of railway ministry regarding recruitment of sub inspector and constable in railway protection force is circulating on social media. इन्होंने कह दिया ये फेक है एंड ये नोटिस यहाँ पे इन्होंने अटैच कर दिया, जो नोटिस हम लोग एक्चुअल में अभी देख रहे थे, और इस पर इन्होंने यहाँ फेक का ठप्पा लगा दिया। तो अब इससे क्या हुआ, सभी में ये चीज़ आ गई कि ये सच में फेक है क्या। लेकिन जो Fake Notices होते हैं जनरली जितनी, आ, बारीकी से ये बनाया गया या कह लीजिए ओरिजिनल की तरह ही बिल्कुल है, तो ये PIB Fact Check, इससे पहले भी हम आपको इनका एक हिस्ट्री बता दें कि इससे पहले जो है आईबी में वैकेंसी आई थी, उसमें भी सेम इन्होंने कहा था ये फेक है। एंड बाद में जब वो डेट उसमें जो लिखी हुई थी नीचे, जैसे इसमें 2 मार्च लिखी हुई है, उस डेट पे वो प्रॉपर नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आया, फिर उसके फॉर्म भी भरे गए एंड पीआईबी का आप कह सकते हैं कि जो फैक्ट चेक था वो कहीं ना कहीं वहाँ फेल हो गया था। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी होने वाला है, क्योंकि एएलपी का भी एक हफ्ते पहले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जो है अभी आपका वो 23 या 24 फरवरी से 1 मार्च तक का भी पब्लिश हुआ है। अब 2 मार्च से लेकर अगले वीक का जो होगा उस वाले में आपको ये नोटिस देखने को मिल सकता है। बट हम लोग 2 मार्च का वेट करेंगे, उसके पहले पीआईबी को भी सही नहीं मानते, नोटिस को भी सही नहीं मानते। ये मान लेते हैं हाँ नोटिस जो है वो आने वाला है, क्योंकि रेलवे ने कैलेंडर ऑलरेडी जारी किया था, ठीक है, उसमें आरपीएफ एंड आरपीएसएफ का वैसे जिक्र तो, अ, यहाँ पे अगर बात, हाँ इसमें कहीं आरपीएफ वाला जो है ना वो जिक्र नहीं था, इस वजह से और कैंडिडेट्स को लग रहा है हाँ ये फेक हो सकता है। बट जो शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है उसमें जितनी बारीकी से उसे बनाया गया है, जितने अच्छे तरीके से वो है, आप एएलपी या टेक्नीशियन का भी आप वो कॉपी देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ वाला, बिल्कुल सेम, कोई बिना मिस्टेक, बिना किसी स्पेलिंग मिस्टेक के साथ है वो, तो उसे हम ऑथेंटिक मान सकते हैं। जैसे 2 मार्च को वेबसाइट पे आ जाएगा, PIB Fact Check भी जो है उसे फिर सही करार दे देगा। अभी चूंकि वो आया नहीं ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो PIB Fact Check यही कहेगा कि नहीं, जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया तब तक हम इसको फेक मानेंगे। तो हम लोग 2 मार्च का वेट करेंगे। 2 मार्च को जैसे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में वो पब्लिश होता है, फिर उसकी ऑथेंटिसिटी और ज़्यादा प्रूफ हो जाएगी। वैकेंसी तो आनी ही है, तो उसमें आप फेक हो या रियल हो उस पर अभी भरोसा ना करिए, आप लोग अपनी तैयारी पर फोकस करिए। तो यही एक अपडेट आप तक पहुंचानी थी। आ, कैंडिडेट्स ने भी कुछ कमेंट किया था, तो कमेंट का रिप्लाई भी मैंने आ, किया था उसमें कि ये ऑथेंटिक है, ऑथेंटिसिटी इसकी लगभग लगभग 99% प्रूफ हो रही है, क्योंकि बिना किसी मिस्टेक किए यहाँ पे जारी किया गया। एंड 2 मार्च को इसकी ऑथेंटिसिटी पूरी तरह से प्रूफ हो जाएगी जब ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश हो जाएगा। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ भी आपको बता दें यहाँ पे देखना कि किस तरीके से वहाँ आप देख सकते हैं वैकेंसीज, वो भी एक ऑथेंटिक वेबसाइट है, ऑथेंटिक सोर्स होता है आप सबके लिए। ये है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ की ऑफिशियल वेबसाइट। इस पर आप जैसे आएंगे यहाँ पे इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट है कह सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। तो यहाँ पर जो भी, अ, नोटिस रहेंगे आपको वो सारे यहाँ पर दिख जाएंगे, ठीक है। उसमें जो भी नोटिस एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश होता है वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा लेटेस्ट में। तो जल्दी इस पे वो भी नोटिस आ जाएगा, ई नोटिस, जिसको आप लोग यहाँ से सर्च करके फिर आसानी से देख पाएंगे एंड चेक कर पाएंगे कि वो फेक है या सही है। तब तक के लिए आप लोग चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की अपडेट व इन्फॉर्मेशन हमेशा मिलती रहे। एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन यहाँ मिलेगी, किसी तरह की फेक इन्फॉर्मेशन अगर आती भी है तो उसको हम क्लियर करने की भी कोशिश करेंगे आप सबके लिए। आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा। एंड ऐसी सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे Telegram channel tech study ITI पे जरूर जुड़ जाइएगा। जो यहाँ पे कांस्टेबल की वैकेंसी आई है, इसमें स्पेशली जो दसवीं पास की पोस्ट है कांस्टेबल वाली, उसको जो भी कैंडिडेट्स ITI कर रहे हैं या कर चुके हैं, अगर आप इसमें एलिजिबल हैं तो आप इसका फॉर्म ज़रूर भरिएगा। हमने ऑलरेडी इस पर डिटेल वीडियो बना दिया, उसे एक बार आप लोग जाके ज़रूर देख लीजिएगा। लेटेस्ट वीडियो में ही आपको चैनल पे मिल जाएगा। Thank you, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।